मेरी बर्थडे पार्टी।
आज पेपा का बर्थडे है और सुबह हो चुकी है।
आज मेरा बर्थडे है। <laughs> जॉर्ज उठो, मेरा बर्थडे है। आज मेरी पार्टी है और डैडी जादू दिखाने वाले हैं। जल्दी चलो जॉर्ज, मम्मी और डैडी को उठाते हैं।
मम्मी पिग और डैडी पिग अभी भी सो रहे हैं।
उठिए, मेरा बर्थडे है, उठिए।
ओह, हाँ?
ओह, कितने बजे हैं?
बहुत देर हो गई है।
सुबह के 5 बजे हैं।
हाँ, पूरा दिन खत्म हो रहा है।
हो।
चलो तुम्हारे बर्थडे की तैयारी करते हैं।
यिप्पी!
<laughs>
मम्मी पिग, डैडी पिग और जॉर्ज पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं।
Happy birthday Peppa.
Happy birthday Peppa.
क्या है इसमें? गुड़िया का ड्रेस। मैं इसे टेडी को पहनाती हूँ। आप सबको thank you.
खुश रहो पेप्पा। मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है।
ओह डैडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है? मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है, thank you. कोई बात नहीं टेडी, बस इसे खराब मत करना।
तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है?
हाँ, मेरी बर्थडे पार्टी में मेरे दोस्त आ रहे हैं और डैडी जादू दिखाने वाले हैं।
हो, किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डैडी है। तुम सबको बताओगे कि मैं अद्भुत जादूगर हूँ।
बुद्धबाजाओ,
हाँ, अद्भुत जादूगर।
डैडी तो पूरे हफ्ते से अपने जादू के खेल की प्रैक्टिस कर रहे हैं।
मेरे दोस्त आ गए। <laughs> यिप्पी!
पेपा के दोस्त आ गए, Candy Cat, Suzy Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
हेलो दोस्तों, हैप्पी बर्थडे Peppa.
हैप्पी बर्थडे Peppa. चलो बच्चों, पार्टी शुरू हो रही है।
डैडी पिग जादू का शो करने वाले हैं।
पेप्पा, याद है ना तुम्हें क्या कहना है? मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ एक बहुत ही अद्भुत जादूगर।
जी डैडी। दोस्तों पेश करती हूँ जादूगर डैडी।
ये रही मेरी पहली ट्रिक, एब्राकाडाब्रा।
वाह, ये तो टेडी है।
मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम में से किसी की मदद चाहिए।
मैं।
<laughs> मुझे एक ही चाहिए। प्यारी बच्चे, तुमने पहले हाथ उठाया। चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ।
सूजी शीप।
देखो सूजी, ये रहे 3 बॉल, एक लाल, एक नीला और एक पीला।
ठीक है।
जब मैं पीछे मुड़ जाऊंगा तब तुम्हें मुझे बिना बताए एक चुनना होगा।
ठीक है।
क्या तुमने एक चुन ली?
हाँ।
आब्रा का डाबरा, तुमने चुनी पीली।
नहीं।
आब्रा का डाबरा नीली।
नहीं।
आब्रा का डाबरा लाल।
हाँ, सही जवाब। बुद्धू जादूगर डैडी, आपने तीनों रंग बता दिए।
पेप्पा, किसी को बताना नहीं। हो, क्या एक और जादू देखना चाहोगे?
हाँ, प्लीज।
अब अपनी आंखें बंद करो, देखना नहीं है। अब जादुई शब्द बोलो, आब्रा का डाबरा।
आब्राकाडाब्रा।
अब अपनी आंखें खोल दो।
हुर्रे, मेरा बर्थडे केक।
मोमबत्तियां बुझाओ पेपा।
हुर्रे! सभी को thank you. ये मेरा सबसे अच्छा बर्थडे था। Fancy dress party.
Peppa और जॉर्ज के यहाँ फैंसी ड्रेस पार्टी है। उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है। पेपा ने परियों की राजकुमारी की ड्रेस पहनी है और जॉर्ज ने डायनासोर की ड्रेस पहनी है।
डायनासोर।
यह है पेपा के दोस्त Candy Cat, Susie Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी। सूजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है।
Hello Suzy.
Hello mister Pig.
मुझे खुशी है कि नर्स आ गई। क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो?
मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो फैंसी ड्रेस वाली नर्स हूँ।
<laughs> बहुत अच्छे। अरे वाह, ये कौन आए हैं?
मैं हूँ पायरेट, मुझसे सब डरो।
मैं जादूगरनी हूँ, मैं तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
नहीं, मैं एक जोकर हूँ।
<laughs> बहुत अच्छे। तुम क्या बनी हो रेबेका रैबिट?
मैं गाजर हूँ।
बढ़िया, अंदर आ जाओ। एक फेरी प्रिंसेस और डायनासोर तुम सबसे मिलने के लिए रुके हैं।
कैसे हो दोस्तों? Hello Peppa. Hello सूजी, मैं हूँ राजकुमारी पेपा। तुम्हें मुझसे झुककर बात करनी चाहिए। हेलो राजकुमारी, मैं हूँ नर्स सूजी। मुंह खोलकर कहिए आ आ।
नहीं।
मैं हूँ जोकर।
कुछ मजेदार करो।
रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यों हो?
मुझे गाजर पसंद है।
डायनासोर।
बाप रे, डरावना डायनासोर।
पेपा आईने में खुद को खुशी से देख रही है।
दीवार पर टंगे हुए आईने, बताओ सबसे सुंदर कौन है? तुम हो पेपा।
Hello Peppa.
Hello, मैं परियों की राजकुमारी हूँ।
और मैं जादूगरनी। मेरे पास एक जादुई छड़ी है।
मेरे पास भी जादुई छड़ी है।
मैं तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
और मैं भी तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
ओहो, जॉर्ज तो खुद को देखकर ही डर गया।
ओफो जॉर्ज, देखो आईने में तुम ही हो। बच्चों, अब ये तय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रेस किसने पहना है।
अब जज कौन बनेगा?
मैं।
ये पेपा की पार्टी है तो जज भी उसे बनना चाहिए।
मैं जज हूँ, मैं जज हूँ। डैडी, जज क्या होता है?
जज तय करेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है।
अरे वाह!
पेपा ये तय करेगी कि किसकी ड्रेस सबसे अच्छी है।
सूजी, क्या मैं तुम्हारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स सूजी हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ। शाबाश नर्स सूजी। अब डैनी।
मैं हूँ पायरेट, मुझसे सब डरो।
<laughs> अब कैंडी।
मैं जादूगरनी हूँ, मैं तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
बच्चों बच्चों।
Sorry mummy.
अब कौन?
मैं जोकर हूँ। <laughs> कितना मजेदार है। और रिबेका?
मैं गाजर हूँ।
अरे वाह! <laughs> और मेरा छोटा भाई जॉर्ज डरावना डायनासोर बना है। सबके ड्रेस बहुत अच्छे हैं।
अब तुम बताओ विजेता कौन है?
अरे हाँ, और विजेता है पेपा।
पेपा, तुम खुद को नहीं चुन सकती, तुम जज हो।
ओह, नहीं कर सकती।
तुम्हें कोई और विजेता चुनना होगा।
ठीक है, गाजर जीती। वाह!
Thank you.
Peppa को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है। सभी को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है।
डैडी का movie camera.
Postman mister Zebra Peppa के घर पर एक पार्सल दे रहे हैं।
आपके लिए पार्सल है mister Pig.
Thank you mister Zebra. Bye bye. ये देखो, मेरे लिए अभी पोस्ट से एक पार्सल आया है। चलो बताओ इसके अंदर क्या हो सकता है।
डायनासोर। ओह जॉर्ज, तुम हमेशा हर चीज को डायनासोर ही कहते हो।
हो, इतने छोटे पार्सल में डायनासोर कैसे हो सकता है?
मुझे लगता है ये एक नया खिलौना है।
तुम बहुत करीब हो।
मुझे पता है इसमें क्या है। आपका नया कैमरा, डैडी पिग का नया खिलौना।
बिल्कुल सही। ये मूवी कैमरा है। हम इससे फिल्म बना सकते हैं और उसे टीवी पर देख सकते हैं।
क्या मैं इसे पहले इस्तेमाल कर सकती हूँ?
इसे इस्तेमाल करना तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल है। मुझे भी इंस्ट्रक्शंस पढ़ने होंगे। ये तो मेरे लिए भी मुश्किल है।
सूजी शीप की मम्मी के पास एक मूवी कैमरा है। वो उसे ऐसे स्विच ऑन करती है।
ओहो, शाबाश पेपा।
मूवी 3000 खरीदने के लिए शुक्रिया। मैं आपकी पहली मूवी शूट करने के लिए बेताब हूँ।
क्या इस आवाज को बंद करने का कोई तरीका है?
मुझे नहीं पता।
मूवी 3000 खरीदने के लिए शुक्रिया।
सूजी के कैमरा में ये बटन दबाने से ये आवाज बंद हो जाती है।
मूवी 3000।
अब वो आवाज नहीं आएगी।
शाबाश पेपा।
तो पहले किसका वीडियो लूं?
डैडी मेरा लीजिए। <laughs>
Okay Peppa.
Hello, मैं हूँ Peppa Pig. <laughs>
चलो आ जाओ सब लोग।
हेलो, मैं हूँ Peppa Pig. <laughs> फिर से, फिर से।
अच्छा ठीक है।
हेलो, मैं हूँ Peppa Pig. फिर से, फिर से। हेलो, मैं हूँ Peppa Pig. फिर से, फिर से।
चलो अब कोई नया वीडियो बनाते हैं।
मैं जानती हूँ। डैडी पिग, आप कमरे से बाहर जाइए, हम आपके लिए एक मूवी बनाएंगे।
अच्छा आइडिया है।
जब तक मम्मी, पेपा और जॉर्ज एक सीक्रेट मूवी बनाते हैं, तब तक डैडी पिग को किचन में रुकना होगा।
झांकना नहीं डैडी पिग। अब हम सबको कुछ करना होगा। जॉर्ज, पहले तुम करोगे? ओह <laughs>
क्या हो गया? क्या मैं अंदर आके देख सकता हूँ?
हो गया, अब आप अंदर आ सकते हैं। जॉर्ज ने एक मूवी बनाई है और पेपा ने भी।
तो चलो पहले जॉर्ज की मूवी देखते हैं।
इसमें जॉर्ज एक डायनासोर बना है।
ये तो बड़ा डरावना डायनासोर बना है।
ओहो, ये क्या, जॉर्ज डर गया।
डरो मत जॉर्ज, टीवी पर कोई असली डायनासोर नहीं है, वो तुम हो।
डायनासोर।
<laughs>
अब पेपा की मूवी देखेंगे।
हो हो हो,
अब ये कौन है?
मैं हूँ डैडी पिग। हो हो हो।
अच्छा,
मेरा पेट बहुत बड़ा है क्योंकि मैं बहुत सारी कुकीज खाता हूँ। <laughs>
मेरा पेट बड़ा नहीं है, पर यह बात सच है कि मुझे कुकीज पसंद है।
और आप जितनी ज्यादा खाएंगे आपका पेट उतना ही बड़ा होगा। <laughs>
<laughs> चलो अब आगे क्या है?
ये है मेरा प्यारा छोटा भाई जॉर्ज, ये है मम्मी पिग और ये मैं हूँ।
<laughs> और ये है असली daddy pig. <laughs>
The tree house.
Peppa और जॉर्ज दादी और दादा पिग को मिलने आए हैं।
दादी पिग। दादी एग।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, घर में अंदर आने से पहले जूते निकालो।
जी दादी। <laughs>
पेपा, जॉर्ज, देखो मैंने क्या बनाया, छोटे पर्दे।
ओह, ये छोटे पर्दे क्यों बनाए दादी?
ये एक सरप्राइज है। तुम्हें देखना है दादा पिग ने बगीचे में तुम्हारे लिए क्या बनाया है।
जी दादी। <laughs> दादा पिग, दादा एग।
हेलो पेपा और जॉर्ज, देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है, एक ट्री हाउस।
एक ट्री हाउस जॉर्ज और मेरे लिए। <laughs>
और ये छोटे पर्दे तुम्हारे ट्री हाउस के लिए।
वाह!
पेपा और जॉर्ज को उनका ट्री हाउस बहुत पसंद आया।
Thank you दादी पिग, thank you दादा पिग। <laughs>
हो, पहले अंदर कौन जाना चाहेगा?
मैं।
तो फिर चलो।
अपने ट्री हाउस में जाने से पहले मुझे अपने गंदे जूते उतारने होंगे। मैं अपने ट्री हाउस में हूँ। मैं अपने ट्री हाउस में हूँ। <laughs>
जॉर्ज, क्या तुम्हें भी ट्री हाउस में जाना है?
बताओ कौन है?
जॉर्ज नाम का एक नौजवान तुमसे मिलना चाहता है। क्या वो अंदर आ सकता है?
हाँ, पर उसे अपने गंदे जूते उतारने होंगे।
जॉर्ज, अपने जूते उतारो और फिर पेपा को मिलने ट्री हाउस में जाओ।
कौन है? जॉर्ज? आप कौन है?
मैं हूँ मम्मी पिग। क्या तुम्हारे पास मेहमानों के लिए जगह है?
आपको सीक्रेट कोड बताना होगा, उसके बाद ही आप अंदर आ सकती हैं।
अच्छा जी, और वो सीक्रेट कोड क्या है?
मुझे आपके कान में बताना होगा। सीक्रेट कोड है डैडी का बड़ा पेट।
ओह अच्छा।
<laughs> सीक्रेट कोड बताइए।
डैडी का बड़ा पेट।
सही जवाब, डैडी का बड़ा पेट।
मुझे लगता है ये सीक्रेट कोड बहुत ही बकवास है।
<laughs> मम्मी, आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे।
हाँ पेपा।
<laughs> डैडी, आप भी अंदर आ सकते हैं। सीक्रेट कोड बताइए डैडी।
क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है?
नहीं।
नहीं तो ठीक है। डैडी का बड़ा पेट।
सही जवाब। अब आप अंदर आ सकते हैं डैडी। अपने जूते उतारिए।
मुझे नहीं लगता मैं दरवाजे से अंदर आ पाऊंगा।
क्योंकि आपका पेट बहुत बड़ा है।
एक काम करते हैं, डैडी पिग ऊपर से जा सकते हैं।
पेपा, जॉर्ज, मम्मी पिग और डैडी पिग सभी ट्री हाउस में हैं।
दादी, मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है, मुझे कभी बाहर नहीं आना।
अच्छी बात है पेपा, क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझसे मिलने नहीं आना?
नहीं, मुझे नहीं आना।
तो फिर कुकीज जो मैंने घर पे बनाई हैं वो हम दोनों ही खा लेते हैं।
कुकीज! <laughs> दादी पिग,
ये रही तुम्हारे लिए कुकीज, पर अगर तुम्हें अंदर आना है तो सीक्रेट कोड बताना होगा।
ये आसान है, डैडी का बड़ा पेट।
सही जवाब।
मुझे अब भी लगता है कि ये सीक्रेट कोड बड़ा बकवास है।
पैनकेक्स।
चाय का वक्त है और मम्मी पिग सबको सरप्राइज देने वाली हैं।
आज है पैनकेक्स का दिन।
पैनकेक्स यमी, अरे वाह।
<laughs> मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है।
सबको पैनकेक्स बहुत पसंद हैं।
मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ, ये मुझ पर छोड़ दो।
पक्का ना डैडी पिग? पिछली बार पैनकेक जमीन पर गिराने से आप जरा चिड़चिड़े हो गए थे।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉब्लम थी।
मम्मी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं?
तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो। पहले मैं बाउल में सूखा आटा डालूंगी।
ओह।
अब मैं अंडा डालूंगी। अब दूध, फिर सबको हिलाऊंगी।
मम्मी, क्या मैं कर सकती हूँ?
हाँ जरूर पेपा।
पेपा को ये करने में बहुत मजा आ रहा है। जॉर्ज भी उसका साथ दे रहा है।
नहीं जॉर्ज, ऐसे मत करो।
अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना। मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो।
मम्मी पिग अब पैनकेक को पलटेंगी।
वाह!
उसे थोड़ा और ऊपर उछाल सकते हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे ना, तब हमें सिखाना डैडी पिग।
मम्मी पिग ने जॉर्ज के पैनकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला। यम्मी। ये पैनकेक पेपा के लिए है।
वाह!
<laughs>
तुम इसे और ऊपर उछाल सकते हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे तब मुझे दिखाने का चांस तुम्हें मिलेगा daddy pig.
Syrup please. Yummy!
ये पैनकेक मम्मी पिग के लिए है।
Hooray!
तुम अब भी उन्हें ज्यादा ऊंचा नहीं उछाल रही मम्मी पिग।
अगला पैनकेक आपका ही है डैडी पिग, तो अब आप ही करके बताइए। बहुत यम्मी है।
<laughs> अब सबकी नजर मुझ पर हो। एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में ऊपर उछालना होता है। 1, 2 और 3।
बुद्धू डैडी।
ओह, मैंने कुछ ज्यादा ही ऊपर उछाल दिया।
<laughs> अब क्या करें, ये तो आखिरी पैनकेक था।
इसे नीचे लाना बहुत ही आसान है।
ओफो, डैडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुंच पा रहे।
आप फिक्र मत करो डैडी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ। चलो ऊपर चले बच्चों।
मम्मी पिग क्या प्लान बना रही हैं?
3 की गिनती होने पर हम सबको ऊपर नीचे कूदना है, ठीक है? 1, 2, 3, कूदो।
ये सब कर क्या रहे हैं?
काम हो गया। अब डैडी पिग को उनका पैनकेक मिल गया।
डैडी के सिर पर पैनकेक है।
आपके पैनकेक पर सिरप डैडी पिग?
ठीक है, डालो। 1, 2 और 3। Yummy pancake.
बुद्धू डैडी। बाइसिकल।
आज शानदार धूप खिली है और पेपा और जॉर्ज अपनी साइकिलें चला रहे हैं।
कितना बढ़िया पंपकिन है डैडी पिग।
डैडी पिग को अपने पंपकिन पर नाज है।
मुझे बस पंपकिन ही उगाने आते हैं, शायद इसीलिए मुझे पंपकिन पाई से प्यार है।
जल्दी आओ जॉर्ज। डैनी, सूजी, रिबेका।
पेपा और उसके दोस्त डैनी डॉग, सूजी शीप और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साइकिलें चला रहे हैं और जॉर्ज अपनी ट्राइसिकल चला रहा है।
ये कितना धीरे चलाता है।
चलो डैडी पिग के पंपकिन की तरफ रेस लगाएं।
अगर हम डैडी के पंपकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टकरा ना जाए। अगर पंपकिन टूट गया तो डैडी बहुत नाराज हो जाएंगे।
चिंता मत करो पेपा, रेस करो।
पेपा और उसके दोस्त डैडी पिग के पंपकिन की तरफ रेस लगा रहे हैं।
हे, मेरे पंपकिन का ध्यान रखना।
हुर्रे!
पेपा ध्यान से, डैडी का पंपकिन।
Sorry daddy. देखो जॉर्ज को, वो कितने धीरे चला रहा है। <laughs> जॉर्ज अभी तक बच्चों की साइकिल चलाता है।
तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकिल है पेपा, इसमें भी बैलेंसर लगे हैं।
मैं बिना बैलेंसर के चला सकती हूँ।
मैं भी।
मैं भी। चलो फिर से पहाड़ी पर चढ़े। तुम आओगी पेपा?
नहीं, मैं यहीं पर रहूंगी।
Bye bye bye.
Peppa चाहती है कि उसकी साइकिल में बैलेंसर ना लगे हों।
डैडी, मुझे अपने साइकिल में बैलेंसर नहीं चाहिए।
तुम बिना बैलेंसर के चला पाओगी?
हाँ।
ठीक है पेपा, इसे निकाल देते हैं।
डैडी पिग पेपा की साइकिल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं।
क्या तुम सच में बिना बैलेंसर्स के चला पाओगी?
हाँ।
मुझे नहीं लगता तुम चला पाओगी।
मैं चला सकती हूँ। हाँ हाँ। इसमें हंसने जैसा क्या है?
बिना बैलेंसर के साइकिल चलाना आसान नहीं होता।
मैं तुम्हारी मदद करूं पेपा?
हाँ डैडी, प्लीज।
ठीक है, रेडी स्टेडी गो।
छोड़ना मत डैडी।
घबराओ मत, मैं पकड़े हुए हूँ।
काफी अच्छा चला रही हो पेपा।
छोड़ना मत डैडी।
<laughs> बस पैडल चलाती रहो।
पेपा बिना बैलेंसर के साइकिल अपने आप चला रही है।
डैडी, आपने मुझे छोड़ दिया।
<laughs> तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो।
सच में?
तुम सचमुच बहुत अच्छा चलाती हो।
सच में? ओह, मैं चला सकती हूँ। देखो मुझे, देखो मुझे, मैं साइकिल ठीक से चला सकती हूँ। डैनी, सूजी, रिबेका, देखो, मैं बिना बैलेंसर के साइकिल चला सकती हूँ। देखो मुझे। चलो डैडी के पंपकिन की तरफ रेस लगाएंगे।
पेपा, मेरे पंपकिन का ध्यान रखना।
मैं जीत जाऊंगी।
पेपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है। ओह डियर, पेपा ने तो डैडी पिग के पंपकिन की चटनी बना दी।
सॉरी, मैंने आपका पंपकिन तोड़ दिया डैडी।
पंपकिन की चिंता मत करो, जरूरी ये है कि तुम ठीक ठाक हो। आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो।
प्रॉमिस डैडी, जरूर रखूंगी।
गुड। हाँ, तो जब पंपकिन टूट ही गया है तो क्यों ना इसकी पंपकिन पाई बना ली जाए।
मुझे पसंद है पंपकिन पाई।
और क्योंकि डैडी पिग का पंपकिन इतना बड़ा है, इसलिए सबके लिए काफी पंपकिन पाई होगी।
गाड़ी की सफाई।
डैडी पिग पूरे परिवार को गांव में घुमाने ले जा रहे हैं।
चलो चले, सब लोग तैयार हैं?
तैयार है।
हाँ डैडी पिग, हम तैयार हैं। पर गाड़ी तैयार नहीं। देखो कितनी गंदी है।
ओह, इतनी गंदी नहीं है, अंदर से देखो ज्यादा गंदी है। <laughs>
शरारती गंदे डैडी,
<laughs> शरारती गंदे डैडी। <laughs>
जरा ये सब कचरा तो देखिए। अखबार,
वो मेरे हैं।
चॉकलेट,
वो मेरे हैं।
Mister dinosaur.
Dinosaur.
घूमने जाने से पहले हमें गाड़ी साफ करनी चाहिए।
ओह, सही कह रही हो मम्मी पिग।
मम्मी, क्या हम आपकी मदद कर सकते हैं?
हाँ, अगर तुम्हें करनी हो तो।
हुर्रे!
डैडी पिग गाड़ी धोने के लिए साबुन वाला गुनगुना पानी लाए। डैडी पिग छत धो रहे हैं। मम्मी पिग बोनेट धो रही हैं। पेपा दरवाजे धो रही है। जॉर्ज को खिड़कियां धोनी हैं, पर वो बहुत छोटा है।
बेचारा जॉर्ज, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ।
ओहो, जॉर्ज ने अपना स्पंज मिट्टी के गड्ढे में गिरा दिया।
जॉर्ज, तुम गाड़ी को दोबारा गंदा कर रहे हो। मैं मिट्टी को धो देती हूँ।
पेप्पा, वो पानी गंदा है।
ओफो, पेपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के ऊपर फेंक दिया।
ओह,
कोई बात नहीं, हम बगीचे के पाइप से उसे धो देते हैं।
हाँ हाँ, क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ?
पेपा ने पाइप पकड़ी और डैडी पिग ने पानी शुरू कर दिया।
पानी कहाँ है?
पेपा, रुको।
Sorry mummy. ओह,
daddy pig, please पानी बंद कर दीजिए।
ओह, <laughs> लो अभी किए देता हूँ।
ओहो, सब भीग गए।
<laughs> चलो अब कार तो धुल गई।
हम सब भी धुल गए।
जाओ अपने आप को सुखा लो, मैं गाड़ी पॉलिश कर लेता हूँ।
बाद में मिलते हैं।
मिलते हैं बाद में।
डैडी पिग इतनी अच्छी तरह से गाड़ी पॉलिश कर रहे हैं कि उसमें उनका चेहरा दिख रहा है।
कितना मजेदार चेहरा है ना? ओह, और भी मजेदार चेहरे। ये तो पेपा और जॉर्ज हैं और मम्मी पिग भी।
<laughs> कितनी सुंदर चमकीली गाड़ी है ना?
हाँ, मैं इन सारी चीजों में बहुत ही एक्सपर्ट हूँ।
<laughs>
<laughs>
चलो आज मैं चलाऊंगी।
क्या सब तैयार हैं?
तैयार।
तो फिर चलते हैं।
उम्मीद करती हूँ कि तुम सब आज ये गाड़ी साफ रखोगे।
हाँ मम्मी पिग।
हाँ मम्मी पिग।
<laughs> मम्मी, अब आपने गाड़ी फिर से गंदी कर दी।
हो, शरारती मम्मी।
<laughs> शरारती गंदी mummy. <laughs> Ballet class.
Peppa अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है। ये है मैडम गजेल, बैले की टीचर।
ओहो, तो तुम हो छोटी पेपा, मैं हूँ मैडम गजेल।
Hello madam.
ओह, कितनी प्यारी हो तुम। तुम्हारा इस बैले क्लास में तहे दिल से स्वागत है।
मैं तुम्हें बाद में लेने आऊंगी।
Bye bye.
मजे से सीखो।
ये रहे पेपा के दोस्त Candy Cat, Susie Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
बच्चों, आज एक नई स्टूडेंट I है, Peppa Pig. जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो।
<laughs> हेलो दोस्तों। Hello Peppa.
Hello Peppa.
Peppa. हम शुरू करेंगे डेमी प्लिए से। डेमी प्लिए। अब एक छोटा जंप, पटी जीते। नजाकत और सुंदरता से पटी जीते। नजाकत और सुंदरता। पटी जीते। नजाकत और सुंदरता।
बैले की क्लास बहुत मजेदार है।
अपने हाथ ऊपर उठाओ। ऐसा सोचो कि तुम एक खूबसूरत हंस हो।
और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा?
नहीं।
वाह! नज़ाकत और सुंदरता।
पेपा को नाचना बहुत पसंद है, सबको नाचना बहुत पसंद है।
मम्मी मम्मी, हम सबने हंसों की तरह डांस किया।
पेपा ने बहुत अच्छा किया।
मैंने बहुत नज़ाकत से और सुंदरता से डांस किया।
शाबाश।
मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया?
पहले घर चलते हैं, फिर तुम डैडी पिग को और जॉर्ज को और मुझे दिखाना।
Bye bye.
Peppa और मम्मी पिग घर आ गए हैं।
<laughs> डैडी, जॉर्ज, मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं।
क्या वो मुश्किल है?
मेरे लिए तो बहुत आसान था, पर आपके लिए, जॉर्ज और मम्मी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा। पहले हमें चाहिए म्यूजिक। गुड। अब जॉर्ज, डैडी और मम्मी, आप वैसा कीजिए जैसा मैं करती हूँ। मैडम गज़ेल ने मजेदार शब्द बोले, पर असल में सिर्फ घुटनों को मोड़ना होता है और जंप करना है। <laughs>
पटी जीते।
डैडी, आपको वो शब्द पता है?
हो, क्योंकि मम्मी पिग और मैं बैले करते थे।
सावधानी से डैडी पिग।
हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटाडोर। वो मुझे शायद ठीक से याद नहीं रहा।
<laughs> बुद्धू डैडी पिग। <laughs>
हो, शायद हमें पेपा को ही बैले करते देखना चाहिए।
हाँ, मैं उसमें सबसे अच्छी हूँ। मैं एक खूबसूरत हंस हूँ। <laughs> क्लोई का कठपुतली का खेल।
पेपा और उसका परिवार अंकल पिग, आंटी पिग और कजिन क्लोई से मिलने जा रहे हैं।
मुझे लगता है अंकल पिग हमेशा की तरह लंच खाने के बाद सो जाएंगे।
डैडी पिग, आपको अपने भाई के बारे में ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, खासकर बच्चों के सामने।
पर सही तो है, अंकल पिग बहुत ज्यादा खाना खाते हैं और जोर जोर से खर्राटे मारकर सो जाते हैं। ये ऐसे। अरे पेपा, जॉर्ज, मैंने जो कहा वो सब भूल जाओ।
ठीक है डैडी।
Peppa और उसका परिवार अंकल पिग और आंटी पिग के घर पहुंच गए हैं।
Hello aunty Pig, hello uncle Pig.
Hello.
Hello, कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक हो, तुम कैसे हो?
अंकल पिग डैडी पिग के भाई हैं। क्लोई पिग पेपा और जॉर्ज की बहन है।
Hello Chloe.
Hello Peppa, hello George. मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है।
हमारे लिए रुको।
ये है मेरा नया कठपुतली यानी पपेट थिएटर। मेरे डैडी ने मेरे लिए बनाया है।
वाह!
मैंने दो पपेट्स पहले ही बनाए हैं। इसका नाम है क्लोई। हेलो, मैं हूँ क्लोई पिग। और ये है मेरे daddy
uncle Pig.
Hello Peppa, मैं हूँ अंकल पिग।
क्लोई, क्या मैं और जॉर्ज भी पपेट्स बना सकते हैं?
हाँ।
क्लोई पपेट की आंखें पेंट कर रही है।
मैं मुंह बनाऊं?
हाँ बनाओ।
मेरा नाम पेपा है।
जॉर्ज, तुम्हें कौन सा पपेट बनाना है?
डायनासोर।
क्या डायनासोर?
जॉर्ज हर चीज के लिए डायनासोर ही कहता रहता है।
ठीक है, डरावना डायनासोर पपेट बनाते हैं।
क्लोई जॉर्ज के लिए डायनासोर बना रही है।
इसे नुकीले दांत चाहिए, ऐसे डरावना डायनासोर।
लंच तैयार है।
आ रहे हैं। खाने के बाद हम सबको पपेट शो दिखाएंगे।
आंटी पिग ने खाने में नूडल्स बनाए हैं।
ये नूडल्स तो बहुत ही स्वादिष्ट हैं।
अब तक के सबसे बेस्ट नूडल्स।
तुम दोनों भाई भाई हो, ये पता चल रहा है।
हर चीज में एक जैसे हैं।
क्या मतलब है तुम्हारा?
हम बिल्कुल अलग हैं।
पेपा, जॉर्ज और मैं सबको एक पपेट शो दिखाने वाले हैं।
बहुत अच्छे, तैयारी हो जाए तो बताना।
बाद में मिलते हैं।
पपेट शो, मजा आएगा। क्या और नूडल्स खाने के लिए वक्त है?
क्या मैं भी खा सकता हूँ? पपेट शो शुरू होने वाला है।
हेलो, मेरा नाम है क्लोई।
और मैं हूँ पेपा। एक डायनासोर!
डरावना डायनासोर।
क्या बात है, बहुत अच्छे बच्चों।
बहुत अच्छे।
मैं हूँ uncle Pig.
Hello uncle Pig.
Hello Peppa. हो हो हो।
<laughs> ये तो बिल्कुल आपकी तरह लग रहा है।
लग रहा है उन्होंने मेरा पेट बहुत बड़ा बना दिया।
हो हो, मुझे मेरा लंच पसंद आया।
अंकल पिग, क्या अब आप सो जाएंगे और हमेशा की तरह खर्राटे मारेंगे?
क्या मतलब है तुम्हारा?
डैडी कहते हैं कि आप हमेशा सोते हैं और जोर से खर्राटे मारते हैं, ऐसे।
तुम्हारे डैडी सही कहते हैं, मैं सचमुच खर्राटे मारता हूँ।
डैडी पिग, आपको अंकल पिग के बारे में ये सब बातें नहीं बोलनी चाहिए थी।
मुझे नहीं लगता ये दोनों कुछ भी सुन रहे होंगे।
डैडी पिग और अंकल पिग सो गए हैं।
पता चल रहा है दोनों भाई भाई हैं।
क्या हुआ?
ये क्या, पपेट शो अभी तक शुरू नहीं हुआ?
The museum.
Peppa और उसका परिवार म्यूजियम जा रहे हैं।
डैडी, म्यूजियम क्या होता है?
ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिलचस्प चीजें होती हैं।
आपसे भी पुरानी?
हाँ, मुझसे बहुत बहुत पुरानी।
ओह, बहुत ही पुरानी।
एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीजें भरी पड़ी हैं।
हाँ, मुझे राजा रानी का कमरा देखना है।
वहाँ और एक कमरा है जिसमें असली डायनासोर है।
वो dinosaur.
Hello mummy pig.
Hello miss Rabbit.
कितने टिकट चाहिए आपको?
2 बड़े और 2 बच्चे।
डायनासोर।
<laughs> और एक डायनासोर।
पेपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानियों की चीजें हैं।
वाह, डायनासोर।
पर जॉर्ज को असली डायनासोर देखना है।
रोना मत जॉर्ज, इसके बाद हम डायनासोर देखने जाएंगे। पेपा, ये सारी चीजें कई साल पहले रानी इस्तेमाल करती थी। ये है रानी की खास कुर्सी, उसे सिंहासन कहते हैं।
बहुत सुंदर है।
ये है रानी की ड्रेस,
कितनी प्यारी है।
देखो पेपा, ये है रानी का सोने का मुकुट।
वाह, बहुत सुंदर है। मम्मी, रानी का टीवी कहाँ है?
पेपा, उस समय टीवी नहीं होते थे।
टीवी नहीं थी? पर क्या उनके पास कंप्यूटर थे?
नहीं, उस समय कंप्यूटर भी नहीं थे।
वो दिन भर क्या करते थे? मम्मी, अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती।
पेपा खुद को रानी समझ रही है।
अब।
यम्मी।
क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा?
हाँ, और केक प्लीज।
अभी ला कर देती हूँ।
चलो अभी सब लोग।
आ रही हूँ डैडी। डैडी, मैं हूँ रानी पेपा। मुझसे बात करते वक्त आपको झुकना होगा।
ओह, मुझे प्लीज माफ कर दीजिए रानी साहिबा।
और वैसे आप क्या करते हैं?
मैं आपका डैडी हूँ।
ये तो बड़ा मजेदार काम होगा।
हाँ, बड़ा ही मजेदार काम है ये।
और ये कौन सा कमरा है?
ये डायनासोर का कमरा है।
डायनासोर का कमरा? जॉर्ज, ये डायनासोर का कमरा है। <laughs> डायनासोर। डायनासोर कहाँ है?
वो कहीं कमरे में ही है।
मुझे नहीं दिख रहा। लगता है बहुत ही छोटा डायनासोर है।
असल में पेप्पा, वो बहुत ही बड़ा है।
वाह!
ये असली डायनासोर की हड्डियां हैं।
डायनासोर।
जॉर्ज खुद को डायनासोर समझ रहा है।
डायनासोर आ गया! बचाओ, बचाओ!
<laughs> डायनासोर का कमरा जॉर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है।
राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है।
और लगता है डैडी पिग पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए।
वो कौन सा कमरा है मम्मी?
जिस कमरे में केक्स हैं।
डैडी पिग को पसंद है म्यूजियम का कैफे।
चलो आकर खा लो।
ओह हाँ, ये सबसे अच्छा कमरा है। The school fete.
आज स्कूल मेले का दिन है। पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है। ये हैं पेपा के दोस्त Candy Cat, Suzy Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
हेलो दोस्तों। हेलो।
मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है।
मुझे भी। तुम्हें क्या अच्छा लगता है?
फेस पेंटिंग करना।
गुब्बारे पसंद है।
मुझे सबसे ज्यादा उछलने वाला कासल पसंद है।
मुझे सब कुछ अच्छा लगता है।
ओहो, बहुत अच्छी पसंद है पेपा।
फिर मिलेंगे पेपा।
फिर मिलेंगे।
जॉर्ज, तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है?
डायनासोर।
ओह डियर, मेले में कोई डायनासोर्स नहीं है जॉर्ज।
शायद हम एक डायनासोर गुब्बारा ले सकते हैं।
आपको यकीन है उनके पास डायनासोर गुब्बारे हैं डैडी पिग?
हाँ हाँ, जरूर होंगे मम्मी पिग।
क्या पहले मैं और जॉर्ज अपना मुंह पेंट कर ले?
हाँ हाँ, क्यों नहीं।
मिस रैबिट ने पेपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है।
तो ये लो सूजी, अब तुम एक टाइगर जैसी लगती हो।
Thank you miss Rabbit. <laughs> वाह, मुझे तुम्हारा चेहरा अच्छा लगा सूजी। क्या तुम पुसी कैट हो? नहीं, मैं टाइगर हूँ।
पेपा, तुम अपना चेहरा पेंट कराना चाहती हो?
हाँ बिल्कुल, मुझे बनना है एक एलिफेंट।
ओह डियर, मैं एलिफेंट्स बनाना नहीं जानती। मैं टाइगर बना सकती हूँ।
<laughs> ठीक है, टाइगर बना दीजिए।
लो हो गया पेपा, अब तुम एक टाइगर हो।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
जॉर्ज, तुम क्या बनना चाहते हो?
डायनासोर।
एक डायनासोर? उसके बजाय एक टाइगर कैसा रहेगा? मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ।
<laughs> मैं टाइगर हूँ।
मैं भी।
टाइगर्स वुफ वुफ नहीं बोलते।
तुम्हें कैसे पता?
क्योंकि टाइगर बड़ी बिल्लियाँ होते हैं और मैं एक बिल्ली हूँ। कैंडी, क्या तुम हमें सिखा सकती हो टाइगर कैसे बनते हैं? ओके। टाइगर बहुत धीरे धीरे चलते हैं और फिर कूदते हैं। टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं, पर जब टाइगर खुश होते हैं तब वो पर करते हैं, पर।
हेलो बच्चों, ओ ये क्या है? तुम सब टाइगर्स हो।
और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं।
<laughs> तुम छोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो?
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, हमें जॉर्ज के लिए एक डायनासोर गुब्बारा ढूंढना है।
तुम सबको गुब्बारे दिलाते हैं। हेलो मैडम गज़ेल, हमें कुछ गुब्बारे चाहिए।
जरूर, मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुब्बारे हैं।
क्या मैं एलिफेंट का गुब्बारा ले सकती हूँ?
ये तुम्हारे लिए पेपा।
मुझे कांगारू चाहिए।
एक लायन वाला।
मुझे मंकी चाहिए।
एक पैरट वाला।
ओह हाँ, मेरे पास ये सब हैं।
और सबसे जरूरी है, हमें एक डायनासोर का गुब्बारा चाहिए जॉर्ज के लिए।
ओह डियर, मेरे पास डायनासोर का कोई गुब्बारा नहीं है।
ओह, फिक्र मत करो जॉर्ज, मेरे पास एक आइडिया है। क्या हम ये दो लंबे गुब्बारे ले सकते हैं? सब लोग उसको देखो।
डैडी पिग गुब्बारे से क्या कर रहे हैं?
बन गया। क्या कोई बता सकता है ये क्या है?
क्या ये कंगारू है?
नहीं, ये है
डायनासोर।
बिल्कुल ठीक, डायनासोर।
डैडी पिग ने एक डायनासोर गुब्बारा बनाया।
डायनासोर। अब वो उछलने वाला कासल।
पेपा को उछलने वाले कैसल में उछलना पसंद है। सबको उछलने वाले कैसल पर उछलना पसंद है।
Mr. Dinosaur is lost.
George का मनपसंद खिलौना है मिस्टर डायनासोर।
Dinosaur.
George को मिस्टर डायनासोर बहुत पसंद है। कभी कभी जॉर्ज को मिस्टर डायनासोर से पेपा को डराने में मजा आता है।
बहुत डरावना है।
खाने के वक्त मिस्टर डायनासोर जॉर्ज के पास बैठते हैं।
ये क्या हो रहा है? ये तुम थे जॉर्ज या फिर mister dinosaur?
Dinosaur.
नहाने के समय जॉर्ज मिस्टर डायनासोर को अपने साथ नहलाता है।
Good night Peppa.
Good night mummy.
Good night George और गुड नाइट मिस्टर डायनासोर।
जब जॉर्ज सोने के लिए जाता है तो मिस्टर डायनासोर भी उसके साथ सोते हैं। जॉर्ज का मनपसंद खेल है मिस्टर डायनासोर को ऊपर हवा में उछालना और उन्हें पकड़ना जब वो वापस नीचे गिरते हैं। पेपा और डैडी पिग ड्रॉट्स खेल रहे हैं।
मैं जीत गई डैडी।
ओह, शाबाश पेपा। जॉर्ज,
जॉर्ज, क्या बात है बेटा?
डायनासोर।
जॉर्ज, मिस्टर डायनासोर खो गए क्या?
जॉर्ज ने मिस्टर डायनासोर को खो दिया।
फिक्र मत करो जॉर्ज, हम मिस्टर डायनासोर को ढूंढ लेंगे।
ये तो एक जासूस का काम है।
डैडी, क्या होता है ये जासूस?
पेपा, जासूस एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूंढने में माहिर होता है।
मैं चीजें ढूंढने में माहिर हूँ।
तो ठीक है, पेपा ही जासूस है।
जॉर्ज, मैं हूँ जासूस। मैं मदद करूंगी मिस्टर डायनासोर को ढूंढने में।
मुझे लगता है जासूस को जॉर्ज से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए।
जॉर्ज, मिस्टर डायनासोर कहाँ है?
जॉर्ज नहीं जानता कि मिस्टर डायनासोर कहाँ है।
जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डायनासोर कहाँ हो सकते हैं।
मुझे पता है, मुझे पता है वो कहाँ है।
जॉर्ज जब भी नहाता है मिस्टर डायनासोर उसके साथ होता है, तो मिस्टर डायनासोर टब में होंगे।
मिस्टर डायनासोर टब में नहीं है।
ओह, मुझे पता है, मुझे पता है मिस्टर डायनासोर कहाँ है। <laughs> जॉर्ज हमेशा रात को मिस्टर डायनासोर को अपने बिस्तर पर सुलाता है, इसलिए वो वहीं पर है।
मिस्टर डायनासोर जॉर्ज के बिस्तर में भी नहीं है।
ओह,
शायद हमें गार्डन में ढूंढना चाहिए।
हाँ, गार्डन, मैं वही कहने वाली थी। मिस्टर डायनासोर कहाँ है?
मिस्टर डायनासोर को ढूंढना बहुत मुश्किल हो रहा है।
ओह, मिस्टर डायनासोर यहाँ कहीं नहीं है।
जॉर्ज, तुम्हें मिस्टर डायनासोर को हवा में उछालना पसंद है? मुझे लगता है इस बार तुमने मिस्टर डायनासोर को थोड़ा ज्यादा ऊपर उछाल दिया है।
वो वहाँ है, वो वहाँ है, मैंने उन्हें पहले देखा।
शाबाश पेपा, तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो।
डायनासोर।
जॉर्ज मिस्टर डायनासोर को वापस पाकर बहुत खुश है।
शायद पेड़ों के पास डायनासोर से खेलना एक अच्छा आइडिया नहीं है।
बच्चे संभालना।
मम्मी पिग और डैडी पिग शाम को घूमने जा रहे हैं। दादी पिग और दादा पिग बच्चों को संभालने वाले हैं।
दादी पिग, दादा पिग, दादी एक, दादा एक।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों।
हेलो।
पेपा, जॉर्ज, चलो सो जाओ जल्दी।
गुड नाइट मेरे छोटे पिगीज।
गुड नाइट, सो जाओ बच्चों।
Good night mummy, good night daddy.
कितने प्यारे बच्चे हैं।
अब जल्दी से सो जाओ।
जी मम्मी।
कितने अच्छे बच्चे हैं।
मम्मी पिग और डैडी पिग बाहर जाने के लिए तैयार हैं।
पेपा और जॉर्ज कितने अच्छे हैं। मम्मी पिग का कहना मान लिया और दोनों सो गए।
इन बच्चों को संभालना बहुत आसान है।
जॉर्ज, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो?
ये कैसी अजीब आवाजें हैं?
शायद हमें ऊपर जाकर देख लेना चाहिए।
पेपा, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो? लगता है दोनों गहरी नींद में सो रहे हैं।
ओह, तो इसका मतलब वो शोर पेपा और जॉर्ज नहीं कर रहे थे।
अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
मुझे लगता है वो गहरी नींद में सो गए हैं। चलो थोड़ी देर टीवी देख लेते हैं।
गार्डनिंग। आज हम गुलाबों के बारे में बात करेंगे।
ओह, मुझे गार्डनिंग के शो बहुत पसंद हैं।
कैप्सकेट एक विशेष कांटेदार गुलाब है। उसकी कटाई करने के लिए सबसे पहले उसका ऊपरी हिस्सा काटो और फिर टहनियां काटो।
दादा पिग,
पेपा, जॉर्ज, तुम्हें तो अभी सोना चाहिए।
जॉर्ज और मुझे नींद बिल्कुल नहीं आ रही। क्या हम आपके साथ टीवी देख सकते हैं?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, शायद थोड़ा टीवी देखकर तुम्हें नींद आ जाए।
ये! <laughs>
आइसलैंड के गुलाब किसी ज्ञानी गार्डनर के लिए बहुत मायने रखते हैं, पर ज्यादातर वो ठंडी जगहों पर पाए जाते हैं।
ओह, ये शो तो बहुत ही बोरिंग है। दादा पिग, क्या हम वो खेल खेल सकते हैं जिसमें आप हमें उछाल कर पकड़ते हो?
ठीक है, पर दोनों को सिर्फ एक एक बार।
<laughs>
ओह, तुम तो पहले से भारी हो गई हो। अब जॉर्ज की बारी। हाँ, वे
मेरी बारी।
वे।
और ऊपर और ऊपर।
दादा पिग थोड़े से थक गए हैं बच्चों।
तो दादी पिग, क्यों ना हम पकड़ा पकड़ी खेले? <laughs> चलो दादी, आपकी बारी।
रुको। <laughs> पेपा,
नहीं पकड़ सकते आप।
ओहो, बच्चे भी ना।
नहीं।
मम्मी पिग और डैडी पिग घर वापस आ गए।
हमारे छोटू पिगी सो रहे होंगे।
हेलो, कोई जाग रहा है? हो, छोटे पिगी सो रहे हैं और बड़े पिगीज भी। <laughs>
Frogs and worms and butterflies.
पेपा और जॉर्ज गार्डन में ग्रैंडपा की मदद कर रहे हैं।
वाह!
कितनी सुंदर बटरफ्लाई है।
ग्रैंडपा, बटरफ्लाईज को फूल क्यों पसंद है?
उन्हें फूलों से अपना खाना मिलता है।
कैसे?
उनकी बहुत लंबी जीभ होती है।
मुझसे भी लंबी?
<laughs> ओ हाँ, बटरफ्लाई की जीभ तुम्हारी जीभ से भी लंबी होती है। इससे वो फूलों का रस पीती है।
<laughs> वाह!
पेपा, बटरफ्लाई को लगता है कि तुम एक फूल हो।
लेकिन मैं फूल नहीं हूँ, मैं Peppa Pig हूँ। <laughs> ये कितनी प्यारी है। मैं एक बटरफ्लाई बनना चाहती हूँ। <laughs>
पेपा बटरफ्लाई बनकर खेल रही है।
मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
जॉर्ज भी खेलना चाहता है।
जॉर्ज, मैं बटरफ्लाई हूँ। तुम कुछ और क्यों नहीं बन जाते? मुझे पता है, तुम रेंगने वाले वर्म बन सकते हो। <laughs> देखो देखो, मैं एक बटरफ्लाई हूँ।
ओह डियर, जॉर्ज वर्म नहीं बनना चाहता, वो बटरफ्लाई बनना चाहता है।
जॉर्ज, जब मैं छोटा पिगी था, मुझे वर्म बनकर खेलना पसंद था। वर्म बनना बहुत आसान है। मैं तुम्हें दिखाता हूं कैसे। पहले तुम्हें जमीन पर लेटना होगा, फिर इस तरह रेंगना होगा। <laughs> मैं एक रेंगने वाला वर्म हूँ।
जॉर्ज और ग्रैंडपा पिग को रेंगने वाले वर्म्स बनकर बहुत मजा आ रहा है।
<laughs> मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ। देखो देखो, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
हाँ पेपा, तुम एक सुंदर बटरफ्लाई हो।
ग्रैंडपा जॉर्ज अब क्या कर रहे हैं?
हम रेंगने वाले वर्म्स हैं।
मैं भी रेंगने वाला वर्म बनना चाहती हूँ। मैं रेंगने वाली वर्म हूँ।
मैं एक रेंगने वाली वर्म हूँ।
<laughs> मैं हूँ रेंगने वाली वर्म, मैं हूँ रेंगने वाली वर्म। आप कैसे हैं? आप मुझे अच्छे लगते हैं। मैं हूँ रेंगने वाली वर्म।
वो बहुत अच्छा था। अब तुम कौन सा जानवर बनना चाहते हो?
मैं नहीं जानती। देखो ग्रैंडपा, यहाँ एक छोटा फ्रॉग है।
तुम फ्रॉग बनकर क्यों नहीं खेलते?
फ्रॉग इतने प्यारे नहीं होते जितने बटरफ्लाई, और वो ऐसे नहीं रेंगते जैसे वर्म।
लेकिन फ्रॉग से एक खेल खेलते हैं जो तुम्हें पसंद है।
क्या फ्रॉग गुड़ियों का घर खेलते हैं?
हो, प्यारी पेपा, तुम्हारा मनपसंद खेल क्या है?
मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ, फ्रॉग्स को पसंद है मिट्टी के गड्ढों में खेलना।
हाँ जॉर्ज, चलो फ्रॉग बन जाते हैं। मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs> मैं एक छोटी फ्रॉगी हूँ। <laughs>
फ्रॉगीज को खेलने के लिए एक अच्छा बड़ा मिट्टी का गड्ढा मिल गया। पेपा और जॉश को मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है। सबको मिट्टी के गड्ढों में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है।
बटरफ्लाईज और वर्म्स बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन मुझे फ्रॉग ज्यादा अच्छे लगते हैं। <laughs> Dressing up.
Peppa और जॉर्ज मम्मी और डैडी के बेडरूम में खेल रहे हैं।
ये क्या चीज है?
पेपा को पुराने कपड़ों का एक बॉक्स मिलता है।
वाह, ये डैडी का हैट है और ये मम्मी की ड्रेस है। जॉर्ज, चलो तैयार होते हैं और मम्मी डैडी बनकर खेलते हैं। ये है डैडी का हैट और ये है डैडी का coat. <laughs> Hello daddy pig. <laughs> अब मेरी बारी है। ये मम्मी की ड्रेस है <laughs> और ये मम्मी का हैट है। <laughs> डैडी पिग, आपके जूते कहाँ हैं? <laughs> और अब मुझे भी जूते चाहिए। <laughs> अब मुझे सुंदर लगना है मम्मी की तरह।
पेपा को मम्मी का मेकअप बॉक्स मिल गया।
आहा, पहले थोड़ा पाउडर, बहुत प्यारी। अब थोड़ी लिपस्टिक। कितनी प्यारी मम्मी पिग है। <laughs> आओ चले डैडी पिग, ये काम पर जाने का समय है। <laughs>
मम्मी पिग अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है।
Hello Peppa, hello George.
जरा माफ कीजिए,
पेपा, मैं तो हेलो कह रही थी।
मैं Peppa Pig नहीं हूँ, मैं हूँ मम्मी पिग।
ओह हाँ बिल्कुल, हेलो मम्मी पिग।
हेलो, और ये है डैडी पिग। जॉर्ज।
और आपको भी hello daddy pig.
Excuse me, मुझे बहुत काम करना है। हेलो, हाँ, ऐसा करो वैसा करो, जैसा चाहे वैसा करो। Good bye.
Peppa को मम्मी पिग बनकर मजा आ रहा है, लेकिन जॉर्ज बोर हो रहा है।
माफ करना डैडी पिग, बस पूरा होने वाला है। लो, हो गया। चलो डैडी पिग, ये आपके काम का समय है।
Good bye mummy pig और daddy pig.
Good bye.
Daddy pig garden में खुदाई कर रहे हैं।
Hello Peppa, hello George.
मैं पेपा नहीं हूँ, मैं मम्मी पिग हूँ और ये डैडी पिग है। डैडी पिग यहाँ कुछ काम करने आए हैं।
आप बहुत अच्छे हैं डैडी पिग। थोड़ा ध्यान रखना, ये बहुत गहरा गड्ढा है।
उम्मीद है आप अपने अच्छे कपड़े पहनकर खुदाई नहीं कर रहे हैं डैडी पिग। मैं भी खुदाई करना चाहती हूँ।
सबके लिए ice cream.
Ice cream.
Peppa, George, तुम्हें खाने से पहले ये गंदे कपड़े उतार देने चाहिए।
मैं हूँ मम्मी पिग और ये है डैडी पिग।
तुम्हें यकीन है?
हाँ।
तो पेपा और जॉर्ज कहाँ हैं?
हम नहीं जानते।
ये दुख की बात है क्योंकि मैं उनकी मनपसंद आइसक्रीम यहाँ लाई हूँ। अगर वो यहाँ नहीं है तो?
हम यहाँ हैं।
पेपा, जॉर्ज, तुम यहाँ हो।
हाँ मम्मी, हम आप और डैडी बनकर खेल रहे थे।
<laughs> तुमने सच में हमें बुद्धू बनाया।